हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो ऐप है बहुत amazing है। आज की इस ऐप के लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूँगा और वहाँ से जाके आप इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों वैसे तो मैं इस ऐप के बारे में पहले ही बता चुका हूँ, लेकिन मैंने आपको बहुत लोगों को डेमो नहीं बताया था, तो मैं आज आपको करके बताऊंगा, क्योंकि कुछ लोग कह रहे थे ये ऐप फेक है, लेकिन ये ऐप बिल्कुल भी फेक नहीं है। मैं आपको रियल टाइम पे आपको करके बताता हूँ, ये ऐप बहुत जेन्युइन है। लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। इस ऐप का काम बेसिकली क्या होता है दोस्तों, आजकल आपको पता होगा Instagram हो गया, facebook हो गया या फिर whatsapp हो गया, वहाँ पर एक ऑप्शन आ गया है डिलीट मैसेज का, यानी कि कोई भी अगर आपका मैसेज डिलीट करेगा तो वो मैसेज आप नहीं पढ़ पाएंगे। उन्होंने जो भी मैसेज सेंड किया है और सेंड करने के बाद अगर उन्होंने डिलीट फॉर एवरीवन कर दिया तो वो मैसेज आप बिल्कुल नहीं पढ़ पाएंगे। लेकिन मैं आपको एक ट्रिक ऐसी बताऊंगा, आपको आपके मोबाइल में ये ऐप होनी चाहिए जिससे आपको पता चलता रहेगा कि अगर किसी ने कोई मैसेज डिलीट किया है तो वो मैसेज आखिर था क्या। ओके दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना है, चलिए दोस्तों मेरे हाथ में एक दूसरा फ़ोन लग रहा है, मैं उससे एक मैसेज भेजता हूँ अपने whatsapp पे। चलिए सबसे पहले मैं अपने whatsapp खोल लेता हूँ। whatsapp खोलने के बाद इस तरीके से कुछ दिखाई देगा। ओके दोस्तों, इंटरफेस। अब उसके बाद मैं क्या कर सकता हूँ दोस्तों, मैं अपने दूसरे फ़ोन से मैसेज करता हूँ एक। ठीक है दोस्तों, अब एक मैसेज मैंने किया ये। अब दोस्तों ये मैंने, चलिए अभी तो ये मैंने मैसेज पढ़ लिया, अगर इन केस ये कुछ ऐसा मैसेज होता जो मेरे काम का है और सामने वाले बंदे ने डिलीट कर दिया है, डिलीट फॉर एवरीवन कर दिया, तो मैं कैसे पढ़ूंगा। ओके दोस्तों, अब मैं क्या कर सकता हूँ, इस मैसेज को डिलीट फॉर एवरीवन कर देता हूँ दूसरे मोबाइल से। डिलीट फॉर एवरीवन किया, देखिए अब ये यहाँ से हो गया डिलीट। अब दोस्तों इसको यहाँ पे देखते हैं। अब सबसे बड़ी बात आती है कि ये मैसेज डिलीट हो गया, अब पता कैसे चलेगा कि ये मैसेज था क्या। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे ये मैसेज आ चुका है, this message was deleted. Okay दोस्तों, अब वो एप्लीकेशन खोलूंगा मैं, वहाँ पे जाके चेक करूँगा। जैसे ही वहाँ पे जाके मैं चेक करूँगा, यहाँ पे एक चीज़ शो होती है दोस्तों, यहाँ पे मैसेज वगैरह शो हो जाते हैं। ओके दोस्तों, जैसे कि ये देखिए यहाँ से मैसेज मुझे आया था और मैसेज था हेलो। ओके दोस्तों, तो ये डिलीट होने वाले मैसेज रिकवर करके देता है। तो अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। सिर्फ ये मैसेज ही नहीं, अगर किसी ने फ़ोटोज़ वगैरह भी डिलीट किए हैं तो वो भी आप रिकवर कर सकते हैं इस ऐप की मदद से। ये सिर्फ ध्यान रखिएगा, मैं आपको बता देता हूँ इस ऐप को दोबारा खोल के, ये ऐप सिर्फ whatsapp के लिए ही नहीं, बहुत सारी चीज़ों के लिए काम कर जाती है। जैसे कि whatsapp के लिए अगर आपको करना है तो whatsapp के लिए कर सकते हैं, facebook के लिए करना है तो facebook के लिए कर, कर सकते हैं। अगर इनकेस ये और अदर के लिए काम नहीं करते तो whatsapp के लिए तो काम करेगी करेगी। ओके दोस्तों, अच्छी एप्लीकेशन है, यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं, Instagram के लिए भी वैसे ये काम करती है और facebook मैसेंजर के लिए भी काम करती है, तो यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, डिटेल में आप समझ चुके होंगे इस, इस वीडियो से। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी, ये ऐप आपको अच्छी लगेगी। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से जाके आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही amazing ऐप के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।